नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि SBI PPF scheme में 1 लाख रुपए से शुरू करें निवेश, इतने सालों में मिलेगा 27 लाख का रिटर्न। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। महँगाई के दौर में सभी के लिए अपने खर्चे चलाकर भविष्य के लिए बचत करना काफी कठिनाई भरा हो गया है। अगर आप भी ऐसी ही समस्या से परेशान हैं तो लंबे समय के टारगेट को पूरा करने और सेविंग को बढ़ाने के लिए पब्लिक प्रोविडेंट फंड योजना में निवेश कर सकते हैं। यह स्कीम न सिर्फ सुरक्षित बचत का विकल्प देती है, बल्कि इसमें बचत कर आप करोड़पति भी बन सकते हैं। ppf scheme बैंक और पोस्ट ऑफिस दोनों की ओर से चलाई जाती है। आज हम आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की ppf scheme के बारे में बताने वाले हैं। SBI बैंक भी अपने निवेशकों को PPF में निवेश करने की सुविधा देता है। वर्तमान में बैंक द्वारा सात दशमलव एक प्रतिशत ब्याज दिया जा रहा है। इतने रुपए से शुरू करें निवेश। इस public provident fund scheme में न्यूनतम पाँच सौ रुपये और अधिकतम एक दशमलव पाँच लाख रुपए तक सालाना तक जमा किए जा सकते हैं। यहाँ आप अपने बच्चों के नाम से भी निवेश कर उनका भविष्य सुरक्षित कर सकते हैं। वहीं इस पर जो ब्याज मिलता है वह भी सेक्शन 10 के तहत टैक्स के दायरे से बाहर रहता है। अब ऐसे खुलवाएँ अपना PPF खाता। 15 साल में मैच्योर होने वाली इस PPF scheme में फिलहाल में सालाना सात दशमलव एक फीसदी ब्याज दिया जा रहा है। बैंक के अलावा आप पोस्ट ऑफिस में भी PPF खाता खुलवा सकते हैं। भारतीय स्टेट बैंक SBI अपने ग्राहकों के लिए ऑनलाइन खाता खुलवाने की सुविधा भी दे रहा है। ये आप अपने सेविंग अकाउंट की मदद से खोल सकते हैं। इसके लिए आपको बैंक ब्रांच जाने की जरूरत नहीं होगी। आप अपने अकाउंट में ऑनलाइन लॉगिन करके खाता खोल सकते हैं। 1 लाख के निवेश पर मिलेगा इतना रिटर्न। SBI PPF scheme में अगर कोई व्यक्ति 1 लाख रुपए सालाना निवेश करता है तो 15 सालों में आपका निवेश 15 लाख रुपए हो जाएगा। इस जमा राशि पर सात दशमलव एक परसेंट ब्याज दर के हिसाब से मैच्योरिटी पर आपको सत्ताईस लाख बारह हजार एक सौ उनतालीस रुपए की राशि एकमुश्त मिलेगी। इसमें से केवल ब्याज के बारह लाख बारह हजार एक सौ उनतालीस रुपए होंगे। पाँच साल तक पैसा नहीं निकाल सकते। यदि आप किसी गंभीर स्थिति में पैसा निकालना चाहते हैं तो PPF खाता खोलने के बाद अगले पाँच सालों तक आप अपने पैसे को नहीं निकाल सकते हैं। पाँच साल पूरे होने के बाद फॉर्म दो भरकर पैसा निकाला जा सकता है। हालांकि अगर आप पंद्रह साल से पहले पैसा निकालते हैं तो आपको एक परसेंट जुर्माना देना होगा। यह खाता किसी भी व्यक्ति द्वारा उनके नाम से किसी भी डाकघर या SBI बैंक में खोला जा सकता है। इसके अतिरिक्त नाबालिग की ओर से किसी अन्य व्यक्ति के लिए भी खाता खोला जा सकता है।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और SK Education चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि जब भी कोई इस तरह का नया वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको तुरंत सूचना प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।